अस्सलाम वालेकुम welcome है आप सभी के इस नई वीडियो में। तो यहाँ पे एम्स की तरफ से बीएससी नर्सिंग और बीएससी पैरामेडिकल कोर्सेज 2023 की एडमिशन प्रोसेस की नोटिफिकेशन यहाँ पे आ चुकी है। अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए भी आ चुकी है, पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए भी आ चुकी है। इस वीडियो में मैं आपको नोटिफिकेशन डिटेल में समझाऊंगा कब से फॉर्म लगाने हैं, क्या प्रोसीजर रहने वाला है, एलिजिबिलिटी क्या है, कैसे फॉर्म लगाना है, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। क्योंकि एम्स की जो एडमिशन की प्रोसेस होती है ये काफ़ी डिफरेंट होती है बाकी कॉलेज या बाकी यूनिवर्सिटी के हिसाब से। इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देख लेना, डिटेल में मैं आपको समझाऊंगा। और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए ये जो नोटिफिकेशन आई है सा, सारे एम्स जितने भी पूरे ऑल ओवर इंडिया में, चाहे AIIMS Delhi हो, पटना हो, रायपुर हो या जोधपुर हो, हर एम्स के लिए एक ही नोटिफिकेशन आ जाती है। और इसके साथ साथ इन सारे एम्स में आप जो वो कोई भी मतलब किसी भी स्टेट या किसी भी यूनियन टेरिटरी का कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और इसमें आपको पता है कि एम्स में अगर आपका एडमिशन हो जाता है BSc nursing, post basic BSc nursing या पैरामेडिकल में, इसमें आपकी पूरी कोर्स जो होती है वो फ्री होता है और उसके साथ साथ आपका जॉब भी वहीं पर लग जाता है। यानी कि ओवरऑल इसमें जो भी कोर्स आपका होता है वो बिल्कुल फ्री में यहाँ पर यहाँ पर आपका होता है। तो यहाँ पर हम नोटिफिकेशन को देख लीजिए। इसमें आप देख लीजिए यहाँ पे इसमें आपका बीएससी नर्सिंग आया है, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग आया है और बीएससी पैरामेडिकल के लिए यहाँ पे आ चुकी है। और उसके साथ साथ पीजी कोर्सेज की यहाँ पे अगर हम बात करें, इसमें एमएससी नर्सिंग आया है और उसके साथ साथ एमएससी बायोटेक्नोलॉजी कोर्सेज आया है अगस्त 2023 सेशन के लिए, यानी कि इस साल के सेशन के लिए। तो यहाँ पे आपको पता है कि एम्स की जो एडमिशन की प्रोसेस होती है, रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस होती है, वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होती है। रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस आपकी जो वो तीन स्टेप्स में यहाँ पे होती है। पहले आपको बेसिक रजिस्ट्रेशन करनी पड़ती है, उसके बाद आपका कोड जनरेट होता है, उसके बाद आपको फाइनल रजिस्ट्रेशन करनी पड़ती है। इसमें कैंडिडेट क्या यहाँ पे कर देते हैं कि वो बेसिक रजिस्ट्रेशन ही करते हैं, then उसके बाद फाइनल रजिस्ट्रेशन अपनी जो वो नहीं करते हैं या कोड अपना जनरेट नहीं करते हैं, तो उससे क्या होता है वो एलिजिबल ही माने नहीं जाते एंट्रेंस के लिए, ठीक। इसलिए आप इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। देखिए पहले आपकी बेसिक रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हो जाएगी बीएससी नर्सिंग और बीएससी पैरामेडिकल के लिए, वो आपकी 15 फरवरी से शुरू हो चुकी है और 16 मार्च तक यहाँ पे दिन के 5 बजे तक अपनी बेसिक रजिस्ट्रेशन आप जो है वो कर सकते हैं। बेसिक रजिस्ट्रेशन के बारे में अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए आप बता सकते हैं, मैं उसके बारे में भी अप्लाई प्रोसीजर पर वीडियो डालूंगा। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको जो है वो जब आप बेसिक रजिस्ट्रेशन अपनी कंप्लीट करोगे उसके बाद आपको कोड जो है वो आपको जनरेट करना पड़ेगा। ये सारी की सारी प्रोसेस जो होती है ये ऑनलाइन ही होती है। इसमें आपको पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग या बीएससी नर्सिंग या पैरामेडिकल में अगर आपको जाना है तो उसके बाद मतलब बेसिक रजिस्ट्रेशन जब आपने की सोलह मार्च तक, तो उसके बाद आपको जो है वो कोड जनरेट करना पड़ेगा। कोड जनरेट आपको जो है वो एक मार्च से लेकर बाईस मार्च तक अपना कोड जो है वो जनरेट करना पड़ेगा। अगर आप बेसिक रजिस्ट्रेशन करोगे, कोड नहीं जनरेट करोगे तो आपका जो है वो फॉर्म एम्प्टी रहेगा, आप एलिजिबल नहीं रहोगे एंट्रेंस के लिए। आपको बेसिक रजिस्ट्रेशन भी करना है और उसके साथ साथ कोड भी फिर आपको जनरेट करना पड़ेगा। कोड वही जनरेट कर सकेंगे जो यहाँ पे पोस्ट मतलब जो यहाँ पे बेसिक रजिस्ट्रेशन जो है वो कर लेंगे, वही कोड जनरेट यहाँ पे कर पाएंगे। तो कोड जनरेटिंग की जो है आपको 22 मार्च यहाँ पे लास्ट डेट रहने वाली है। उसके साथ साथ अब आपको फिर फाइनल सबमिट करना पड़ेगा और उसके साथ साथ फी और सिटीज चूज करनी पड़ेंगी, वो आपको जो है वो एक मार्च से शुरू हो जाएंगे, वो भी आपको बाईस मार्च तक यहाँ पे चलेंगे। यानी कि ओवरऑल एक मारी से आपको कोड भी जनरेट करना पड़ेगा और एक मारी से आपको जो है वो फाइनल अपना फॉर्म भी सबमिट करना पड़ेगा। उसके साथ साथ फ़ी और सिटीज़ की चॉइसेस वगैरह भी उसी टाइम आपको जो है वो भरना पड़ेगा। उसके साथ साथ अगर हम यहाँ पे एलिजिबिलिटी की बात करें इन सारे कोर्सेज के लिए, देखिए इसमें आपको पता है कि एम्स में बीएससी नर्सिंग के लिए सिर्फ और सिर्फ गर्ल्स एलिजिबल होते हैं। इसमें सेवनटीन से लेकर ट्वेंटी तक आपकी अगर एज है तो गर्ल कैंडिडेट्स इसमें एलिजिबल है बीएससी नर्सिंग के लिए। और उसके साथ अगर हम पैरामेडिकल की बात करें, पैरामेडिकल में आपको जो है बहुत बॉयज़ एंड गर्ल्स एलिजिबल हैं, दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज आपकी सेवनटीन से लेकर ट्वेंटी होनी चाहिए, यानी कि दो हज़ार छह से पहले पहले आपकी जिनकी डेट ऑफ बर्थ है, दो हज़ार छह तक जिनकी डेट ऑफ बर्थ है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें बीएससी नर्सिंग के लिए आपको टेन प्लस टू यानी कि इलेवन ट्वेल्थ में आपका जो है वो बायो होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी। और उसके साथ साथ अगर आप पैरामेडिकल में जाओगे इसमें आपको जो है वो मेडिकल भी चलेगा और उसके साथ साथ मैथ्स यानी कि नॉन मेडिकल दोनों कैंडिडेट्स इसमें एलिजिबल हैं पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए। सिलेक्शन का प्रोसीजर यहाँ पे अगर हम बताएं, सिलेक्शन का प्रोसीजर इसमें आपको जो है वो एंट्रेंस देना पड़ता है। तो एंट्रेंस का सिलेबस, पेपर पैटर्न, उसके बारे में मैं डिटेल में वीडियो डालूंगा और उसके साथ साथ सिलेक्शन का प्रोसीजर भी मैं उसमें जो है सेपरेटली डिटेल में समझाऊंगा, वो वीडियो मैं शाम तक अपलोड कर लूंगा। और उसके साथ साथ अगर आपको रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस के बारे में भी वीडियो चाहिए वो भी आप बता सकते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उसके साथ साथ हम यहाँ पे पीजी कोर्सेज का यहाँ पे देख लेंगे, पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज का। इसमें आपको बेसिक रजिस्ट्रेशन जो है वो पंद्रह फरवरी से लेकर सोलह मार्च तक यहाँ पे रहने वाली है। उसके साथ साथ कोड आप कोड जो जनरेट आपका होगा वो तीन मार्च से लेकर बाईस मार्च तक होगा। उसके साथ साथ फाइनल सबमिट आपको जो है वो तीन मार्च से लेकर चौबीस मार्च तक यहाँ पे आपको करना पड़ेगा अपना कोड भी जनरेट। ओवरऑल दोनों की प्रोसेस जो है वो सेम डेट पे यहाँ पे चलने वाली है, यूजी कोर्सेज के लिए भी और पीजी कोर्सेज के लिए भी। इसमें आपको सिलेक्शन का प्रोसेस जो होगा वो एम्स आपका एंट्रेंस कंडक्ट करता है। एंट्रेंस जो है वो आपको सीबीटी मोड में रहने वाला है, इसमें ओएमआर मोड में भी नहीं होता, सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका रहता है। हर सिटी में यहाँ पे एग्जाम आपका होता है, जम्मू कश्मीर में भी होता है। तो इसलिए अगर उसके बारे में आपको डिटेल में वीडियो चाहिए आप बता सकते हैं, मैं उसके बारे में भी वीडियो डालूंगा। फिलहाल हम वीडियो को यहाँ पे खत्म कर लेंगे। ये था AIIMS Bsc Nursing की एडमिशन नोटिफिकेशन जो मैंने आपको डिटेल में समझाने की कोशिश की। कोई कंफ्यूजन, कोई भी डाउट इसके रिगार्डिंग होगा comment सेक्शन में बता सकते हैं।